मैं राइटिंग करता रहता हूँ, तो मैं राइटिंग करते करते मुझे एक हाइपोथेसिस आया, मैं जिसके ऊपर मैं लिख भी रहा हूँ थोड़ा, कि थोड़ा ऐसा मुझे ब्लॉग ब्लॉग है तो ऐसा कुछ लिखना है कि अ, जब आप लाइक हेल्थ एंड आपका अगर हेल्थ सही चीज़ के ऊपर है और आपको मालूम है कि आपको क्या कर, चीज़ करनी है, आपको सबसे ज़्यादा इंटरेस्टेड हो, तो ऐसे लोगों को ना एक एक अननोइंगली एक एज मिल जाती है दूसरे लोगों से। So for example let's say सबसे बड़ा एग्जांपल होता है, मैं एक्टर्स का नाम लूंगा क्योंकि उनके इंडस्ट्री में ये ये चीज़ रेलेवेंट होती है कि जैसे anil kapoor है, anil kapoor के पास एक अननोइंगली एक एज है।
हम्म।
क्यों? क्योंकि वो एक फिट है, फिट इंसान है, तो आज भी वो बड़े बड़े बैनर की फिल्में वो लैंड कर पा रहा है because Of की हेल्थ उसकी है एक सही चीज के ऊपर, और उसको पता है कि उस, वो क्या कर रहा है, वो अब सिर्फ अपने पसंदीदा चीज कर रहा है जो, जो है वो एक्टिंग।
hmm.
और जिसकी, जिन लोगों की हेल्थ अच्छी है बट उन लोगों को पता नहीं है कि काम क्या करना है, they are lost, मतलब कि करियर, करियर कुछ सेट नहीं है, so they will be very pissed off about this fact कि मुझे पता नहीं है लाइफ में कुछ क्या करना है, वो सब है इस तरीके से। तो शायद से वो एक लूप होल में जा सकते हैं उस थॉट्स के। जिनको पता है कि उन्होंने उन्हें कुछ क्या, क्या करना है, उसको पसंद भी आ रहा है कि जो चीज़ें वो लोग कर रहे हैं और उनको बहुत मजा भी आ रही है उस चीज़ के अंदर, तो उसके डोपामिन हिट और वो सब मिल रहा है, but they are living very unhealthy lifestyle और वो सब कहीं ना कहीं पे कुछ होगा हेल्थ वाइज, और फिर साथ सब, सभी चीज़ डिटोरेट हो जाएगी और बाकी चीज़ें अफेक्ट होगी हेल्थ की वजह से, because physical health is fundamentally everything for you.
True.
But जिसके पास दोनों है ना, उसको लॉन्ग रन में एक एडवांटेज मिल जाएगा कि जैसे मैंने अ, anil kapoor के बारे में बताया कि anil kapoor एक्टिंग तो अच्छा करता ही है, but throughout the years उसने अपनी फिटनेस को मेंटेन किया हुआ है अभी तक।
हम्म, राइट।
सो I think अगर आपकी दोनों चीजें अगर एक अ, दोनों चीजें अगर वो सेट होगी, हेल्थ और आपका जो आपको चीज पसंद आ रही है वो चीज आपको मिल, मिल जाएगी, then you will have a better edge. आपका क्या कहना है? ये मैं इसके ऊपर लिख रहा हूँ, मैं ऐसे सोच रहा था तो आपको दिखेगा कि कितना रॉ है अभी।
इसमें अ, ये तो आपने एकदम स्पॉट ऑन बोला, इसीलिए बोलते हैं health is health is wealth.
हाँ। हाँ।
बट ना अ, एक एक होती है फिजिकल हेल्थ और दूसरी होती है आपकी मेंटल हेल्थ।
हाँ।
हम जब भी हेल्थ की बात करते हैं ना और entrepreneurship वगैरह में हेल्थ की बात करते हैं तो first thing comes to our mind is exercise करनी चाहिए या डाइट मेंटेन करनी चाहिए। बट उतना ही इम्पॉर्टेंट, थोड़ा सा उससे ज़्यादा भी हो सकता है इम्पॉर्टेंट होता है आपकी मेंटल हेल्थ।
हाँ।
अगर दोनों अच्छी नहीं है तो किसी न किसी एक चीज़ की कमी की वजह से भी आप वो चीज़ें अचीव हो सकता है नहीं कर पाओ। फॉर एग्जाम्पल, अगर आपकी मेंटल हेल्थ बहुत बढ़िया है बट आप फिजिकली उतना केपेबल नहीं हो तो आप कम ट्रैवल कर पाओगे, एज एन एक्टर कम रोल्स में आ पाओगे। बट आप एकदम पूरे सिक्स पैक एब्स वाले बंदे हो, we we all have seen Sushant Sushant Singh Rajput case, मेंटल हेल्थ अच्छा नहीं है तो भी वो आपको uh, रोकेगा।
hmm, हाँ।
तो ये दोनों का बैलेंस होना बहुत ज़रूरी है। एंड फिर एक ऑर्गेनाइजेशन में आपके एनवायरनमेंट में आपके लोग भी ऐसे होने चाहिए आसपास जो आपको आपको जो स्पेस चाहिए वो दें, आपको uh, काम करने के लिए पूरे मौके मिले। uh, किसी दिन नहीं कर पा रहे हो तो it's it's like There could be a mental health reason, तो there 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 should be ways to talk about it, to address it, है ना।
हाँ।
तो वो सारा स्पेस आपको मिलना चाहिए। तो एक होता है ना नरिशिंग एनवायरनमेंट होना चाहिए, तब आप कुछ भी उखाड़ सकते हो। तो दोनों हेल्थ होनी चाहिए।
हाँ।
हम फोकस फिजिकल वाली पे करते हैं बट मेंटल वाली पे भी उतना ही करना चाहिए, क्योंकि uh, एक वो होता है ना प्लसीबो इफेक्ट, अगर आपको पता हो तो प्लसीबो इफेक्ट कैसे काम करता है।
हाँ।
अगर मैंने आपको बोला आपको बुखार है और ये दवाई मैं डॉक्टर से लेकर आया हूँ, आप खा लो, तो आप वो the fact that you know कि मैं डॉक्टर से लेकर आया हूँ, हो सकता है आप वो दवाई खा के ठीक हो जाओ, बट मेरे को पता है कि मैंने आपको कोई दवाई दी ही नहीं है, नॉर्मल सी कोई गोली है। तो आपका माइंड इतना पावरफुल है कि सिर्फ बिलीव करने से आप ठीक हो जाते हो। इनफैक्ट वैक्सीन के टेस्ट भी ऐसे ही होते हैं।
हाँ।
500 लोगों को आपने असली वाली वैक्सीन दी, 500 लोगों को पानी का इंजेक्शन दिया, तो पानी जिसको दिया है पानी का इंजेक्शन, वो भी कहता है कि नहीं मुझे कोविड नहीं हो रहा है क्योंकि मेरे पास वैक्सीन है। तो वैक्सीन के टेस्ट में भी placebo effect is a scientifically proven thing.
हाँ।
तो आपका माइंड आपसे बहुत कुछ करवा देता है। तो इसीलिए you know जो माइंड से हेल्दी नहीं है वो फिर उसका फिजिकली हेल्दी होना भी कोई पॉइंट नहीं है।
हम्म।
तो माइंड को हेल्दी रखना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हम्म। हाँ, हंड्रेड परसेंट ये चीज़ आपने अच्छी बोली।
इसका सबसे बड़ा एग्जाम्पल कंट्रोवर्शियल हो सकता है, लोग गालियां भी देंगे,
हाँ।
होम्योपैथी प्लेसिबो इफेक्ट पे काम करता है।
हाँ।
होम्योपैथी कुछ नहीं होता, चीनी की गोलियां होती हैं जो आप डॉक्टर आपको देता है। इस पे बहुत ही प्यारा सा वीडियो है, if I find that I send it to you and maybe you can link in the in the description for the people who are listening to this. वो ये कहते हैं कि काम कैसे करता है, इत, इतना पानी लो, इतनी सी दवाई लो, दवाई को पानी में डालो, this will make a solution. फिर इस सॉल्यूशन में से फिर से दो ड्रॉप निकालो और उसको वापस से पूरे पानी पानी के भरे हुए ग्लास में वो डाल दो। तो वो जो सेकंड ग्लास है that will become more diluted, right. First वाले ग्लास में एक ड्रॉप थी, बट uh, उस पूरे को मिक्स करके उसमें से एक ड्रॉप निकाल के वापस से पानी में डाला, फिर उसमें से एक ड्रॉप एक ड्रॉप निकाल के वापस दूसरे ग्लास में डाला।
हाँ। हाँ।
तो ऐसे आप थाउजेंड टाइम्स करोगे तो कोई भी कॉमन सेंस वाला बंदा ये बोलेगा कि थाउजेंड ग्लास में अगर आपका जहर जहर से भी आपने ये किया होगा तो हजारवा ग्लास पीने से आप मरोगे नहीं, क्योंकि वो इतना डाइल्यूट हो चुका है।
हम्म। हम्म।
बट होम्योपैथी आर्ग्यू करता है कि इतना डाइल्यूट करने के बाद वो क्रिस्टलाइज होता है, जिससे कि उसकी पावर बढ़ जाती है और उस वजह से वो आपको हील करता है।
हम्म।
तो साइंटिफिकली ऐसा बिल्कुल प्रूव नहीं हो पाया है, एंड फिर भी ये काम इसलिए करता है, वाई होम्योपैथी वर्क्स, ये प्लेसिबो होता है।
हाँ।
और ये मेरे भी काम किया है। मेरे यहाँ पे ना मस्से हो गए थे, एक यहाँ पे हो गया था, एक यहाँ पे हो गया था, मोटे मोटे मस्से हो गए थे दो तीन।
हाँ। हाँ। हाँ।
एक साल तक होम्योपैथी ली, वो मस्सा अपने आप छोटा होता गया और जहाँ से निकला था वहीं अंदर जाके खत्म सा हो गया।
ओ।
तो मैंने कहा यार ये तो बड़ी सही चीज़ है। अब it's like चाहे जैसे भी काम करता है करता तो है ना, वो मैं वो मैं I am not taking that away from it, काम करता है, मेरे भी किया है, बट क्यों करता है ये समझना बहुत इंपॉर्टेंट है।
हाँ। हम्म हम्म।
<laughs>
वो माइंड को एक बार एक रिलीफ मिल गई कि मैंने ऐसा कुछ स्टेप लिया है, उससे कुछ रिजल्ट आएगा, कुछ चेंजेस मुझे दिखने लगेंगे।
राइट राइट और ये तो मैंने फिर बहुत सारी चीज़ों में नोटिस किया है।
हाँ।
एक अर्टिकेरिया नाम से एक स्किन कंडीशन है जो मुझे डायग्नोस हुई है।
हाँ।
उस चक्कर में I have to take cetirizine almost every day, every alternate day, नहीं तो मस्कीटो जैसे बम्प्स हो जाते हैं पूरे बॉडी पे। तो कभी कभी मैं बड़ी बड़ा एक्साइटिंग सा ट्रिप मार के आऊंगा ना, स्पीति वैली गया था सात आठ दिन तक, तो मैं सिटीजन लेना भूल भी गया ना तो भी मुझे नहीं हो रहा है वो अर्टिकेरिया, क्योंकि मेरा माइंड किसी दूसरी जगह पे इतना ऑक्यूपाइड है, वो डोपामिन हिट आ रहा है, urticaria is least of my worries.
हाँ। हम्म।
But जब normal day to day life में आऊंगा, बैठूंगा या सोऊंगा तो मुझे खुजली होना स्टार्ट हो जाएगा, तब मुझे याद आएगा कि अच्छा मुझे तो बीमारी भी है। तो a lot of times it is your mind playing tricks on you.
हाँ। या ट्रू ट्रू।